नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Teaching Exam Overload पे। आज के सेशन के अंतर्गत मैं NCERT EVS class 5th के चैप्टर 4 5 6 को कवर करूंगा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है ctet पेपर के लिए, वहीं बिहार शिक्षक भर्ती के लिए। तो आज का सेशन स्टार्ट करने के पहले हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब कीजिए। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। आज का लेसन 4 है खाएं आम बारह महीने से देखते हैं जो मेन मेन प्रश्न बनता है उसको मैंने हाईलाइट किया हुआ है। तो पहला टॉपिक यहाँ से पूछा जाता है, खाना कब कब खराब होता है। बच्चों के अनुभव से निकलवाया जा सकता है। खाना खराब होने से खाना बर्बाद होने में स्पष्ट रूप से अंतर करने की ज़रूरत होती है। तो पाठ में ब्रेड से किया गया प्रयोग शुरू से ही किया जा सकता है। प्रयोग को शुरू करके 6 दिन तक चलाना है। तो खाना कब कब खराब होता है बच्चों के अनुभव से हमें निकलवाया जा सकता है। खाना खराब होने में और खाना बर्बाद होने में स्पष्ट रूप से अंतर करने की ज़रूरत होती है हमें बच्चों से। पाठ में ब्रेड से किया गया प्रयोग शुरू में ही किया जा सकता है। प्रयोग को शुरू करके 6 दिन तक चलाना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं। अलग-अलग खाली पैकेटों पर लिखी जानकारी जैसे मूल, तारीख आदि देखने में बच्चों की मदद करना अच्छा होगा। कक्षा में प्रयोग करते समय मौसम के सावधानियां करते ब्रेड सूखी ना हो, कमरे में हवा हो, तालिका को चार्ट में बनाकर कक्षा में लगाएं तथा बच्चों को रोज भरवाएं। तो अलग-अलग खाली पैकेटों में लिखी जानकारी जैसे कि मूल्य, वजन, तारीख आदि देखने में बच्चों की मदद करना अच्छा होगा। कक्षा में प्रयोग करते समय मौसम के अनुसार सावधानियां सावधानियां बरतें, ब्रेड सूखी ना हो, कमरे में हवा हो, तालिका में चार्ट पर बनाकर कक्षा में लगाएं और बच्चों से रोज भरवाएं। चलिए आगे देखते हैं। खाना कैसे होता है खराब, चलिए इसके बारे में देखते हैं। तो पूरी कक्षा में यह प्रयोग रोटी या ब्रेड के एक टुकड़े पर पानी की कुछ बूंद डालकर एक डिब्बा में बंद कर दो। कुछ दिन तक ब्रेड को रोज देखो जब तक कि तुम्हें ब्रेड पर कुछ बदलाव न दिखे। दी गई तालिका को चार्ट पर बनाओ और पूरी कक्षा में हमें चर्चा करना चाहिए बच्चों से। तो अगर खाना कैसे बर्बाद होता है इसके बारे में बच्चों से समझाना है, बच्चों को बताना है, तो एक ब्रेड या रोटी लीजिए, उसमें पानी का कुछ छिट्टा मारकर उसे एक डब्बे में बंद कर दीजिए और डेली उसे चेक करिए जब तक कि ब्रेड या रोटी में कोई बदलाव ना आ जाए। इससे बच्चे सीखेंगे खाना कैसे ख़राब होता है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न यहाँ से बनता है, चिट्टू बाबू और चिन्नू बाबू ने बनाया माम-, मामिड़ी टांडरा। तो मामिड़ी टांडरा क्या होता है? या आम का एक पन्ना होता है जिसे सुखा कर बनाया जाता है। तो चिट्टी बाई और चिन्ना बाबू आंध्र प्रदेश के आत्रेयपुरम गांव में रहते हैं। छुट्टियों में उन्हें आम के बाग में खेलना बहुत पसंद है। जब पेड़ आम में लदे होते हैं उन्हें कच्चे आम को काट कर नमक मिर्च लगा कर खाना बहुत पसंद है। उनके घर पर उनकी अम्मा कच्चे आम को अलग-अलग तरह से पकाती हैं। वह आम का अचार भी 3-4 तरीके से बनाती हैं। आम का अचार साल भर तक चलता है, अगले मौसम के आम आने तक।
चलिए आगे देखते हैं। एक दिन शाम को खाना खाते समय चिन्नू बाबू ने कहा, अम्मा इतने सारे आम पक रहे हैं, उनकी मामड़ी टांडरा आम पापड़ बनाना है। फिर उनके अप्पा ने कहा, यह तो चार हफ्तों का मेहनत वाला काम है, अगर तुम दोनों भी मदद करोगे तो अभी हम सब मिलकर मामड़ी टांडरा बनाएंगे। भाइयों ने मदद के लिए जल्दी से हामी भर दी। अगले दिन सुबह दोनों भाइयों ने अपने अप्पा के साथ बाजार गए। वहाँ से चटाई, कैजुरिया पेड़ के डंडे, नारियल से बनी रस्सी, गुड़ और चीनी खरीद कर लाए। चलिए आगे देखते हैं। जैसा कि फिगर में दिखाया गया है, बच्चे पेड़ पर चढ़ के आम तोड़ रहे हैं, पिता के साथ चटाई रस्सी वगैरह ला रहे हैं। यहाँ पे आम गार के निकाला जा रहा है, माँ खटिए पे डालकर सुखा रही हैं, बच्चे फिर खा रहे हैं। तो, तो यहाँ से जो मेन मेन बनता है, जैसा कि आप लोग घर पे देखते होंगे कि जब घर में अचार बनाया जाता है तो उसे कांच के बर्तन में रखने के पहले कांच के बर्तन को धूप में सुखाया जाता है। तो ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि कांच के बर्तन में जो नमी हो पूरी तरह से सूख जाए और आपका अचार ख़राब ना हो। चलिए आगे देखते हैं। बीज बीज, तो यहाँ से जो मेन मेन टॉपिक से प्रश्न बनता है, प्रयोग करते समय हमें कमरे में हवा का क्या तापमान है, उसमें नमी कितनी है, इनके अनुकरण होने की समय में अंतर आ सकता है। तो प्रयोग करते समय हवा का क्या तापमान है, उसमें नमी कितनी है, इनमें अंकुरण होते समय कित-, अंतर क्या आ सकता है, इस बारे में हमें बच्चों से चर्चा करना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं। चर्चा के लिए दिए गए प्रश्नों द्वारा बच्चों में यह समझ बनाई जा सकती है कि पौधों को बढ़ने के लिए हवा, मिट्टी, पानी की ज़रूरत होती है, उनके बीच अंदर क्या होता है आदि प्रश्नों को सोचने में अपने मन के विचार बताने के लिए प्रोत्साहित करेंगे। इन प्रश्नों से वैज्ञानिकों की अपेक्षा नहीं है। पौधे का सही लंबाई नापने के लिए बच्चे पौधों से पहले धागे से नापेंगे, फिर धागे को स्केल पर नापेंगे। तो यहाँ से जो मेन प्रश्न बनता है पेडागॉजी का, चर्चा के लिए दिए गए प्रश्नों के द्वारा बच्चों में यह समझ बनाई जा सकती है कि पौधों को बढ़ने के लिए हवा की ज़रूरत होती है, मिट्टी की ज़रूरत होती है, पानी की ज़रूरत होती है, बीज के अंदर क्या-क्या होता है आदि प्रश्न बच्चों को सोचने और अपने मन के विचार बताने के लिए हम बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए। इन प्रश्नों से वैज्ञानिक जानकारी देने की अपेक्षा नहीं है। पौधों की सही लंबाई मापने के लिए बच्चे पौधे को पहले धागे से नापें, फिर धागे को स्केल पर। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न जहाँ से हर बार पेपर में प्रश्न पूछा जाता है, शिकारी पौधा जिसे नेपेंथिस पौधा भी कहते हैं। यहाँ से जो प्रश्न बनता है, कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जो चूहों, मेढकों, कीड़े मकोड़े और छोटे जीवों का शिकार करते हैं। इन्हें नेपेंथिस सबसे ज़्यादा मशहूर है।
यह ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। तो पूछा जाता है नेपेंथिस पौधा कहाँ पाया जाता है, तो यह ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया, भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। इसका आकार लंबे घड़े जैसा होता है, जिसके ऊपर पत्ती का ढक्कन लगा होता है। घड़े की खास खुशबू निकलती है, जिसकी वजह से कीड़े खींचे चले आते हैं। पौधे के ऊपर पहुंचते ही कीड़े अंदर फंस जाते हैं और बाहर निकल नहीं पाते हैं। ये पौधे शिकार करते हैं और वह कितनी चतुराई से, जैसा कि पौधा दिखाया गया है ऐसे घड़े की तरह होता है, ऊपर इसके जो मुँह खुला रहता है, जब कीड़े इसमें जाते हैं तो ये अपना ढक्कन बंद कर लेता है और कीड़े इसमें फंस जाते हैं। चलिए आगे देखते हैं। तुम कितनी सारे बीज इकट्ठे कर सकते हो, कभी सोचा है? बीजों में ध्यान से देखो तो बीज के रंग, आकार गोल या चपटा, ऊपरी सतह खुरदरी या मुलायम होती है। चलिए आगे देखते हैं। पौधे अपनी सारी ज़िंदगी एक ही जगह खड़े रहते हैं, चलते नहीं, लेकिन इनके बीज बड़े ही घुमक्कड़ होते हैं। पौधों के बीज बहुत दूर दूर तक पहुंच जाते हैं। चलिए आगे देखते हैं। जैसा कि फिगर में दिखाया गया है, कुछ बीज उड़ के जाते हैं, कुछ फंस के जाते हैं। तो ये अगला प्रश्न जहाँ CTET में बार बार पूछा जाता है, यह घटना 1948 की है। एक दिन जॉर्ज मिस्टल अपने कुत्ते के पास, अपने कुत्ते के साथ सैर से लौटे। उन्होंने पाया कि उन दोनों को पर बीज चिपके हैं। इन बीजों को अपने कपड़ों पर चिपका देखकर हैरान रह गए। झट माइक्रोस्कोप निकाला, बीजों की बारीकी से देखने के लिए बीजों में छोटे छोटे हुक थे। इनकी मदद से बीज कपड़े पे रेशों पर अटक गए थे। यह देखकर मिस्टल को आइडिया आया वेलक्रो बनाने का। वेलक्रो से दोनों सतह चिपक जाती है और खोलने पर चरचर की आवाज़ आती है। तुमने बस्ते, कपड़े, जूते, पट्टे आदि में इसका इस्तेमाल देखा ही होगा। मज़ेदार किस्सा प्रकृति से प्रेरणा लेता है। तो आप जो सैंडल वगैरह में देखते हैं जो चिपकने वाला होता है उसे हम वेलक्रो कहते हैं। इसे किस, इसकी खोज किसने किया था? जॉर्ज मेस्टर ने किया था। कब किया था? 1948 में किया था। ठीक। और इसका आइडिया कहाँ से आया? तो इसका आइडिया बीज, बीजों से आया। जब वो कुत्ते के साथ सैर पे गए थे तो जब वो वापस घर लौटे तो उन्होंने देखा कि कुत्तों पर और उनके ऊपर बीज चिपके हुए थे। तो उन्होंने माइक्रोस्कोप से देखा तो उसमें छोटे छोटे रेसे हुकदार निकले हुए थे। तो उनको आइडिया आया बिल्कुल बनाने का। चलिए आगे देखते हैं। पौधे स्वयं भी अपने बीजों को दूर छिटक देते हैं। जैसे सोयाबीन की फलियां पककर सूख जाती हैं तो चिटक कर बिखरने लगती हैं। उनकी आवाज़ सुनी होगी। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न बनता है, कौन कहाँ से आया जी? तो यहाँ से हर बार प्रश्न पूछा जाता है। तो मिर्ची मिर्ची हमारे यहाँ कहाँ से आई थी? यह पहला प्रश्न बनता है। तो यह पुर्तगाल देश के व्यापारी दक्षिण अमेरिका से भारत लाए थे। अब यह सारे भारत में उगाई जाती है। तो मिर्ची कहाँ से आई थी? पुर्तगाल देश के व्यापारी दक्षिण अमेरिका से लाए थे। अब यह सारे भारत में उगाई जाती है। तो आइए इस पर देखते हैं कौन कहाँ से आया था। तो एक कविता के माध्यम से बताया गया है, आलू मिर्च चाय जी। आइए पढ़ते हैं कविता को पहले।
आलू मिर्च चाय जी, कौन कहाँ से आए जी, सात समुंदर पार से, दुनिया के बाजार से, व्यापार से, उपार से, जंग लड़ाई मार के, हर रास्ते से आए जी, आलू मिर्ची चाय जी। दक्षिण अमेरिका मिर्ची रानी, मसालों की है पटरानी, मूंगफली आलू अमरूद, धूम मचाते करते उछल कूद, साथ टमाटर आए जी, आलू मिर्ची चाय जी। जी आगे देखते हैं। सा भिंडी है अफ्रीका की, भूरी भूरी काफ़ी भी, तो अफ्रीका से क्या है? भिंडी और काफ़ी। चलिए आगे देखते हैं। नक्शे में यूरोप किधर, वहीं से आए गोभी मटर, तो गोभी मटर कहाँ से आए हैं? यूरोप से आए हैं। चाय असम की बाई जी, आलू मिर्ची चाय जी। चली चीन से सोयाबीन, तो सोयाबीन कहाँ से है? चीन से है। पहुंची अमेरिका बजाती बीन, धूम धूम लौटी अपने देश, उससे है गुड़ कई विशेष, रोब जमाकर आई जी, आलू मिर्ची चाय जी। तो बैगन मूली सेम करेला, आम संतरा बेर करेला, पालक परवल टिंडा मेथी, आई बहन है सब देसी, भारत की पैदाइश जी, कौन कहाँ से आई जी, आलू मिर्ची चाय जी। तो यहाँ से जो मेन मेन प्रश्न बनता है, पहला प्रश्न यह बनता है कि सास मिर्ची कहाँ से आई थी? तो दक्षिण अमेरिका से आई थी। वहीं आगे अगला प्रश्न बनता है, भिंडी भिंडी और भूरी भूरी काफ़ी कहाँ से आई थी? तो अफ्रीका से आई थी। ठीक, अगला प्रश्न बनता है गोभी मटर कहाँ से आया था? यूरोप से आया था। चाय असम की बाई जी, आलू, तो चाय कहाँ की? असम की। चीन की सोयाबीन है। ठीक, चलिए अब आगे देखते हैं हम क्या समझते हैं। तो इसमें बीज के बारे में बताया गया है। अगला लेसन है बूंद बूंद दरिया दरिया। यहाँ से भी हर बार CTET में प्रश्न बनता है। तो बहुत पुरानी बात है, छः सौ सात साल, छः सौ पचास साल पुराना घड़सीसर था, जिसे जिसे हम सर यानी तालाब कहते हैं। इसे जैसलमेर के राजा घड़सी ने लोगों के साथ मिलकर बनवाया था। इसके दोनों तरफ पक्के घाट, सजे हुए बरामदे, कमरे, बड़े हाल, न जाने क्या क्या था। यहाँ लोग मिलते जुलते थे, जलसे होते थे और गाने बजाने का प्रोग्राम भी होता था। उसके घाट पर बनाए गए स्कूल में आसपास बच्चे पढ़ने जाते थे। सभी इस बात का ध्यान रखते थे तालाब गंदा न हो, सफाई में हाथ बटाते थे। तो इसे किसने बनाया था? राजा घड़सी ने बनवाया था। 650 साल पुराना घड़सीसर है, यानी तालाब। मीलों तक फैले इस घड़सीसर में बारिश का पानी इकट्ठा होता था। तालाब इस तरह से था कि जब पानी भर जा बनाया था कि जब वह पानी से भर जाता तब बाकी पानी बहकर नीचे बने हुए तालाब में चला जाता। जब वह भी तालाब भर जाता तो पानी तीसरे तालाब में जाता। इस तरह नौ तालाब एक दूसरे से आपस में जुड़े हुए थे। पूरे साल पानी की कोई परेशानी नहीं होती थी यहाँ पर। आज घड़सीसर जैसे उजड़ सा गया है। नौ तालाबों के रास्ते में मकान और कॉलोनियाँ बन गई हैं। यहाँ इकट्ठा होने वाला पानी अब तालाब की तरफ न जाकर बेकार बह जाता है।
चलिए, तो यहाँ से जो जो मेन था उसको मैंने बता दिया। चलिए आगे देखते हैं, अलबरूनी के बारे में बात करते हैं। यहाँ से भी CTET में हर बार प्रश्न पूछा जाता है। अलबरूनी एक नज़र में हज़ार से भी ज़्यादा साल पहले एक यात्री भारत आए थे, उनका नाम था अलबरूनी। अलबरूनी जिस देश से आए थे उसे आजकल उज्बेकिस्तान कहते हैं। अलग अलबरूनी ने बहुत ही बारीकी से चीज़ों और जगहों को देखा, उनके बारे में देखा। खासतौर पर वह जो अपने देश से अलग लगी। चलो देखें कि अलग अलबरूनी उस देश के तालाबों के बारे में क्या लिखते हैं। यहाँ के लोग तालाब बनाने में माहिर होते हैं। हमारे देश में लोग इन्हें देखेंगे तो हैरान ही रह जाएंगे। बहुत ही बड़े बड़े भारी पत्थरों के लोहे के कुंडों तथा सरियों से जोड़कर तालाब के चारों तरफ चबूतरे बनाए जाते हैं। इन चबूतरों के बीच में ऊपर से नीचे जाती हुई सीढ़ियों की लंबी कतारें होती हैं। लोगों के उतरने चढ़ने के रास्ते अलग अलग होते हैं। यहाँ कभी भीड़ लगने से परेशानी नहीं होती है। तो यहाँ आज इतिहास पढ़ने वाले लोगों का अलबरूनी की किताबों से उस ज़माने के बारे में बहुत कुछ पता चलता है। डाक टिकट उन्नीस सौ छिहत्तर में छपी थी, तब उनमें जन्म के हज़ार साल पूरे हुए होंगे। तो यहाँ से जो जो मेन मेन टॉपिक निकल के आता है, अलबरूनी कहाँ से आए थे? तो उज़्बेकिस्तान से आए थे। इन्होंने कि, किसके बारे में बताया? इन्होंने भारत के तालाब के बारे में बताया। चलिए आगे देखते हैं। बच्चों को बताएं कि अलबरूनी की किताब की तरह से इतिहास के बारे में जानने में मददगार है। ऐसे अन्य इतिहासकार स्रोत, इमारतें, दस्तावेज, सिक्के, चित्र आदि के बारे में चर्चा करें। उज़्बेकिस्तान की संसार के नक्शे में ढूंढने में बच्चों की हमें मदद करना चाहिए। तो बच्चों को हमें बताना चाहिए कि अलबरूनी की किताब किस तरह से इतिहास के बारे में जानने के लिए बहुत ही मददगार है। ऐसे ही अन्य इतिहासकार के स्रोत हैं, जैसे कि इमारतें, दस्तावेज, सिक्के, चित्र आदि के बारे में हमें चर्चा करना चाहिए। उज़्बेकिस्तान की संसार के नक्शे पर ढूंढने के लिए बच्चों की हमें मदद करनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। ज़मीन पानी किस तरह सोख लेती है, कुएं या बावड़ी में पानी कैसे पहुंचता है, इसे इस बात पर हमें बच्चों से चर्चा करना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं। पानी से जुड़े रिवाज। आज भी कहीं कहीं सौ साल पुराने पानी के स्रोत हैं, जैसे बावड़ी, तालाब, नौला धारा आदि, जिनमें लोगों को पानी की जरूरत पूरी होती है। उत्तराखंड की ये फोटो देखो। पानी से जुड़े कई रीति रिवाज, त्यौहार और जश्न होता है। कई जगह तो आज भी बारिश से तालाब भरने की खुशी में आसपास के मेले का माहौल हो जाता है। या उत्तराखंड की एक दुल्हन है जो ब्याह के बाद आए गांव में आई है और झरने या तालाब पर जाकर सिर झुकाती है। आज शहरों में इस रिवाज का एक मज़ेदार रूप दिखता है। दुल्हन घर से ही किसी नल के पास जाकर पूजा करती है। पानी से ही जिंदगी जुड़ी है। चलिए आगे देखते हैं। उन्नीस सौ छियासी में जोधपुर और आसपास के इलाकों में जब सूखा पड़ा था, तब भूली बिसरी बावड़ियों में एक बार फिर से याद किया गया। मोहल्ले के लोगों ने मिलजुल कर बावड़ी में 200 ट्रक से भी ज़्यादा कूड़ा निकाला। बावड़ी ने फिर से प्यासे शहर को पानी पिलाया। इसके लिए चंदा भी मोहल्ले वालों ने दिया। कुछ साल बाद फिर से अच्छी बारिश हुई और पानी से परेशानी कम हुई, पर फिर से बावड़ी को बुला दिया गया। चलिए आगे देखते हैं।
तो पानी की सुविधा सभी को बराबर नहीं मिलती है, इस पर हमें चर्चा जरूरी है। साथ ही यह भी देखें कि कहाँ कहाँ से और किन किन परेशानियों से लोगों को पानी लाना पड़ता है। पानी और जात पात का मुद्दा मुश्किल तो है, लेकिन ज़रूरी भी है। तो पानी की सुविधा सभी को बराबर नहीं मिल पाती, इस पर हमें बच्चों से चर्चा करनी ज़रूरी है। साथ ही यह भी देखें कि कहाँ कहाँ से और किन किन परेशानियों से लोगों को पानी लाना पड़ता है। पानी और जात पात का मुद्दा बहुत ही मुश्किल है, लेकिन इसके बारे में हमें बच्चों से चर्चा करना ज़रूरी है। चलिए आगे देखते हैं। जैसा कि फिगर बताया गया हमारे यहाँ किस तरह से पानी आता है, तो हमें मेन मेन ही टॉपिक देखना है। अगला टॉपिक यहाँ से पूछा जाता है। ये है डड़की माई, राजस्थान के अलवर जिले के एक गांव में रहती थी। इस गांव में औरतों को पूरा समय घर के कामों और जानवरों को देखभाल में चला जाता था। कभी-कभी तो जानवर के लिए कुओं में खींचने में पूरी रात जग जाती थी। जब गर्मियों में कुएं भी सूख जाते तो गांव छोड़ना पड़ता था। डड़की माई ने पहल की और लोगों को संस्था के साथ मिलकर तालाब बना लिया। जानवरों के चारे पानी की परेशानी कम हुई और ज़्यादा दूध मिलने लगा। लोगों की कमाई भी बढ़ी, वह लोग अब दूध से मावा बनाकर भी बेचते हैं। तो यह है डड़की माई की कहानी है, जो राजस्थान के अलवर जिले के एक गांव में रहती थी। इस गांव की औरतों को पूरा समय घर के कामों और जानवरों की देखभाल में चला जाता था। कभी-कभी तो जानवरों के लिए कुओं से पानी खींचने में पूरी रात लग जाती थी। जब गर्मियों में कुएं भी सूख जाते तो गांव छोड़कर छोड़ना पड़ता। लड़की माई ने पहल की और लोगों ने संस्था के साथ मिलकर तालाब बना लिया। जानवरों के चारे पानी की परेशानी कम हुई और ज़्यादा दूध मिलने लगी। लोगों ने कमाई भी बढ़ी, वह लोग अब दूध से मावा बनाकर भी बेचते हैं। चलिए यहाँ से एक, यहाँ से एक पॉइंट और बनता है। आज कई संस्थाओं में पानी के इंतजाम में लगी है। लोग बुजुर्गों से मिलकर यह जानने की कोशिश करते हैं उनके ज़माने में पानी का इंतजाम किस तरह से होता था। यह पुराने तालाबों में मरम्मत करते थे और नए तालाब भी बनाते थे। चलो देखें कि तरुण भारत संघ नाम की एक संस्था ने लड़की माई की मदद कैसे की थी। चलिए आगे देखते हैं। तो आज का सेशन यहीं पर समाप्त होता है। आज के सेशन के अंतर्गत मैंने NCERT EVS class fifth के चैप्टर फोर फाइव सिक्स को कवर किया, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास थी CTET पेपर के लिए, वहीं बिहार शिक्षक भर्ती के लिए भी, क्योंकि बिहार शिक्षक भर्ती की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए भी यह क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि EVS के अंतर्गत फिफ्थ टू टेंथ NCERT से ही प्रश्न पूछे जाते हैं। तो अगर आप लोग बिहार शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं या CTET की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल पर NCERT के संपूर्ण निचोड़ कराया जा रहा है, जिसके जिसके अंतर्गत मैंने EVS class थर्ड और फोर्थ को ख़त्म कर दिया है। वहीं फिफ्थ के चैप्टर स्टार्ट हो गए हैं। वहीं हिस्ट्री या सोशल साइंस के अंतर्गत जियोग्राफी सिक्स ख़त्म हो गया है क्लास सिक्स का, वहीं क्लास सेवन के चैप्टर स्टार्ट हो गए हैं। वहीं साइंस की क्लासेस भी स्टार्ट कर दी है मैंने। तो अगर आप NCERT के संपूर्ण निचोड़ की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे चैनल पर जुड़े रहिए। और अगर इसकी PDf प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे telegram को ज्वाइन कर लीजिए, जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आज का सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं। कल फिर मिलते हैं किसी नए सेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।